माई डियर स्टूडेंट्स आज आप सीखेंगे राइमिंग वर्ड्स की सीरीज में ओड इससे पहले आपने जो भी राइमिंग वर्ड्स सीखे थे वो बेस्ट थे A T at पर जैसे के आपने सीखा था Cat Sat Like This और इसी तरह से उसके बाद वाला जो सेशन था उसमें आपने सीखा था A T at आज आप सीखेंगे O T odd और पर राइमिंग वर्ड्स सीखेंगें तो इसमें मैं आपको सबसे पहला जो वर्ड्स बताने जा रही हूं वो है बहुत सिंपिल वार्ड है जी ओ टी इसी तरह से देखिए प्रक्रिस करिएगा इसको बनाने की और इसको साथ में बोलने की जी ओ टी गॉट इसके बाद है फिर इसके बाद है नेक्स्ट आपका यह दिखें सेकेंड नमबल पर आप सिखेंगे हो टी होट अब गॉट मीस तो हो गया कि आपने पाया है कुछ देन यूइल स्पीक गॉट और हो टी होट यानि की करम लाइक बाद होट टी होट मिल्क नेक्स्ट थर्ड वन इस पॉट पॉट मीस कोई भी बरतल इूटेंशिल्स आगे आएंगे हम लोग और इसमें देखेंगे फिर पॉर्स नमबर में देखें लॉट जब भी कुछ जादा होता है तो हम इस तरह से बोलते हैं लॉट ओफ लॉट सॉफ तो यह है लॉट इसके बाद आप फिफ्ट नमबर पे आएए इस वन इस नॉट आप सभी जानते हैं नॉट इट मींस नहीं नॉट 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 शॉट और इसके बाद फिर आजाईए एट नॉट नंबर पे और यह है एस पी ओ टी spot spot means strain यानि किसी तरह का कोई भी धबा तो आपने अभी क्या सिखा rhyming words सिखे ot के ot ot जिसमें सबसे पहला सिखा g ot got इसी तरह से तेज आवाद में आप भी बोल के सिखेगा g ot got h ot hot pot pot lot ot lot n o t not d o t dot s h o t short s p o t spot आप इसको लिख के भी प्रक्टिस करेंगे और इसके साथ ही इसकी spelling learn करके और इसको अपनी आवाद में record करके हम तक भेजेंगे I hope so कि यह जो rhyming words की series है आपकी यह आपको समझ आ रही होगी और a t के बाद e t और e t के बाद आज आपने o t वाले rhyming words को सीखा है और आपको मज़ा भी आ रहा होगा इनको सीखने में आप देखें यह जो dots मैं बना रही हूँ इनको points मैं बोलती थी अभी तक तो dot means points भी होते हैं और आपको पता ही है कि यह मैं क्यों बना रही हूँ क्योंकि आपको इसी तरह से इन ही points पर अपने इन rhyming words को लिख करके और उनकी practice करनी है थैंक यू